हेलो फ्रेंद्स, गर्मियों के मौसम में अपनी बॉडी को गर्मी से बचाने के लिए ज्यादा तरलो हुग या तो फ्रिज का ठंडा पानी पीते हैं या फिर कोल्ड रिंका सेवन करते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं विदेशी तरीकों को छोड़ कर यदि आप देशी ठंडा यानि की हमारी प्रकरती ने जो हमें चीजे प्रदान की हैं उनका सेवन करें तो वो भी गर्मी से हमें निजाद दिला सकती हैं आईए देखते हैं कि देजी ठंडा किस तरीके से हमारी गर्मी को दूर करने के लिए काफी अच्छा माना जाता है टिप नमबर वन है आम पन्ना आम पन्ना कच्छे आम को भुन कर बनाया जाता है इसके अंदर बिटिमिन सी और अंटि आक्सिडन तत्वों की भरमार होती है जिसकी वज़े से ये लू से बचाने के लिए काफी अच्छा माना जाता है यदि आपको बहुत ज्यादा गर्मी का एहसास हो रहा है तो आप इन गर्मियों के अंदर आम पन्ना का फायदा उठा सकते है टिप नमबर टू है छाज जी हाँ दही से बनने वाली छाज भी हमारे शरीर को गर्मी से बचाने के लिए काफी अच्छी मानी जाती है चार्ज दही से मिलती है इसे लिए काफी ज्यादा ठंडी होती है और हमारी बॉड़ी के टेंपरेचर को सामाने बनाने में भी सक्षम होती है आप चाहें तो रोजाना एक ग्लास चार्ज पी सकते हैं और अपनी बॉड़ी को खुशनुमा बना सकते हैं टिप नमबर त्री है मौसंबी का शर्वत यानि कि मौसंबी का जूस मौसंबी का जूस भी आप गर्मियों के मौसं में पी सकते हैं मौसंबी के जूस के अंदर कही ऐसे तर्दो होते हैं जो ना केवल हमारी शरीर को पोशित करते हैं बलकि हमारी शरी को गर्मी से बचाने के लिए भी सक्षम होते हैं आप गर्मी से बचने के लिए मौसमी की जूस के अंदर बरब डालकर इसका सेवन कर सकते हैं टिप नमबर 4 है नीबू पानी नीबू पानी सबसे सस्ता और अच्छा सौधा है गर्मी से बचने के लिए आप घर बैठे नीबू पानी का आनंद उठा सकते हैं और अपने बॉड़ी के टेंपरेचर को टार्मल बना सकते हैं टिप नमबर फाइब है तरबूस का रस तरबूस का रस भी काफी अच्छा माना जाता है बॉड़ी के टेंपरेचर को घटाने के लिए और गर्मी के एहसास को कम करने के लिए आप चाहें तो रोजाना एक तरबूस का सेवन भी कर सकते हैं ये ना केवल आपके शरीर की गर्मी को हटाएगा बार की बॉड़ी को हाइडरेट रखने के लिए शरीर के अंदर पानी की कमी को भी पूरा करेगा सो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे देसी ठंडे जो आपकी बॉड़ी को गर्मी से बचा सकते हैं इन्हें ट्राइज जरूर करिए और अपने व्यूस को हमाईसा शेर करिए